नमस्कार दोस्तों, वेलकम टो आसे अस्ट्रोलोजी, मैं नीतु सिंग दोस्तों, आज कल मैं रोज आप लोगों को एक नया टोटका बतारी नय टोटके की जानकारी दे रही हूँ गिरे नहीं ऐसे रखे, और सुबह उठकर किसी भी बबूल की पेड़ की जड़ में डाल दे, ऐसा हर रविवार को करे, कितनी भी बुरी नजर क्यों नहीं लगी होगी, वो उतर जाएगी अगर किसी व्यक्ति का बार-बार एक्सिजेंट होता है, तो क्या करना है, अमवस्या के बाद, जो पहला मंगलवार पड़े, उस दिन आपको 400 ग्राम दूद लेना है, थोड़े से चावल में बिगो देना है, और किसी भी आस-पास कोई नदी हो, या कोई भी साफ सुत्रा नाला हो, उसमें जाके डाल देना है, ऐसा आपको साथ मंगलवार लगातार करना है, ऐसा करने से दुरगटना होना बंद हो जाएगी, अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में हमेशा के लिए लक्षमी निवास करें, अचल-चल संपत्ति आपको मिले, तो क्या करना है कि कि घर में अचल संपत्ति का वास होगा, सुमबार के दिन शिवलिंग पर दूद से अविशे करने से विवसाय में व्रिद्धी होती है, कितना भी आपका विवसाय क्यों न ठप हो गया हो, ऐसा करने से आपके विवसाय में आपको लाब मिलेगा, अगर कुंडली में गुरु ग्रे आपका मजबूत होगा, एक काम और कर सकते हैं, आपकी दूद में थोड़ी सी हल्दी मिला के आप उसको पीना शुरू करतीजे, शाम के टाइम उससे भी गुरु ग्रे मजबूत होता है, तो दोस्तों कैसी लगी है मेरी जानकारी, अगर अच्छी लगी तो वीडियो लाइक करें, शेयर करें, मुझसे जुणने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, फिर मिलेंगे, जै माता दी